हैलो फ्रेंज आज हम बनाएंगे सेहत मन ड्राइफ रूट के लड्डू जिसमें आए कोई हम चासनी का इस्तमाल करेंगी चिनी, मिश्री, गूर किसी भी चीज़ का इस्तमाल नहीं करेंगी और ये बच्चे और बड़े सभी मांग मांग कर खाएगे सभी को बहुत ही पसंद द्राइफ रूट जो है रेडी कर दिया है तो सबसे पहले यहाँ पर एक किलो खजूर लिया है खजूर में से अंदर से खजूर का जो बीज होता है वो निकाल लेंगे और खजूर को थोड़ा ना मिक्सर जाग में ग्रैंड कल लेंगे काकि़ थोड़ा भी सकत अगर तो फिर एकदम से लड़ू में वो अच्छे से मेल्ट हो जाते है तो बस सारे खजूर में से हम बीज निकालेंगे और खजूर को अच्छे से मिक्सर में पीस लेंगे तो देखी यहां पर खजूर को मैंने मिक्सर में पीस लिया है तो बस एक पैन रखेंगे, उसमें से एक बड़ा चम्च गी का डालेंगे और गी को मच्छे से कलेंगे, melt तो गी के मेल्ट होने के बद ही, एक कटोरी इसमें डालेंगे यानिकी 100 ग्राम बादम और एक कटोरी यानिकी 100 ग्राम काजू डाल देंगे आप अगर ग्राम के इसाब से ड्राइफरूट नहीं लेते तो कोई भी कटोरी का माप भी आप रख सकते हैं इससे हम मेडियम फ्लेम पे ही भून लेंगी इसका नाई बहुत कलर चेंज नहीं करना में लेकिन अच्छे से इसे क्रंची करने तक भून लेना है तक इसकी सेफ लाइफ भी लड्डू में बढ़ जाएगी और ये इसका टेस्ट भी बहुत ही बढ़ी आएगा तो बस दो से तीन मिनिट भूनने के बाद इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे फिर वही सेम पेन में हम डाल देंगे 100 ग्राम अक रोट और 50 ग्राम डाल लेंगे पिस्ता और इसमें डाल देंगे 100 ग्राम किस्मिस इसे भी हम अच्छे से भून लेंगे 2 से 3 मिनिट के लिए इसे भी हम हलके हलका मीडियम फ्लेम पे देखिए रोस्ट कर लेंगे और ड्राइफ रूट की तो आपको क्या बताएं क्या इसकी खासियत होती है सभी को पता ही होता है मिनरल विटामिन केल्शियम सभी चीज इसमें बरपूर होती है इसलिए यह सेहत मन लड्डू कहलाते ह अगर इसके फाइदे बताने बेटूंगी तो वीडियो बहुत ही लंबा हो जाएगा तो बस देखिए यह भी हलके से रोस्ट हो चुके है इसे भी हम निकालेंगे फिर सेम पिन में हम वापिस एक चमश डालेंगे गी फिर इसमें डालेंगे 50 ग्राम मकाना मकाना को भी हम अ हेल्डी होते है इसके कई तरह की सब्जी भी बन दी बहुत सारी रेसिपी में मकाना यूज होते तो यह हैल्ड के लिए भी अच्छे होते तो बस यह भी रोस्ट हो चुके थे इसे भी हमने निकाल लिया है फिर सेम पेन में हम वापिस से एक चमश डालेंगे गी और इसमें डाल देंगे हम 50 ग्राम मगज तो बस इसे भी हम मीडियम फ्लेम पे ही 2-3 मिनिट के लिए रोस्ट कल देंगे भून लेंगे तो बस मगज भी हमारा अच्छे से भून चुके है इसे हम एक प्लेट में निकाल देंगे इसे मैंने अलग इसे लिए निकाला है क्योंकि मैं इस दुखा नारियल और 50 ग्राम डाल देंगे खस खस इसे भी हम मीडियम फ्लेम पे हलका हलका रोस्ट कल लेंगे भून लेंगे बहुत नहीं पुनना हमें इसका कलर चेंच नहीं कि करना सिर्फ हलका हलका ही हमें इसे भूनना है बस मुश्किल से मैंने इसे डेट से 2 मिनिट के है अब हम इसे भी निकाल लेंगे प्लेट में इसको हम मगज के साथ ही डाल देंगे क्योंकि हमें इसे भी पिसना नहीं है मिक्सर में तो बस वही पेंड में हम दो बड़े चमट डाल देंगे अब गी को कलेंगे अच्छे से मेल फिर इसमें डाल देंगे गुंद यहां पर मै तो देखिए यहां पर गुंद हमारा फ्राइ हो चुका है अब इसे भी हम निकाल लेंगे इसे भी हम ड्राइ फ्रूट के साथ निकाल लेंगे क्योंकि इसे भी हमें पिसना है अब बचा हुआ गुंद भी हम फ्राइ कल लेंगे medium flame पे हिलाते हुए इसे भी हम fry कर लेंगे तो देखिए ये गुन भी अच्छे से fry हो चुका है इसे भी हम एक plate में निकाल लेंगे फिर वही same pan में हम वापिस से डाल देंगे एक चमच घी और घी को कर लेंगे melt फिर इसमें डाल देंगे हमने जो खजूर पीस के रखा था वो डाल देंगे और खजूर को हम medium से low flame पे भून लेंगे इसे बनते हैं तब तक हम low flame पे भूनेंगे क्योंकि वरना ये वरना सक्त हो जाएगा और लडू में भी परिशानी हो सकती है लडू हाड हो जाएगी इसलिए हम medium to low flame पे भून लेंगे बस इसे बहुत भूनना नहीं है सिर्फ 2-3 मिनिट के लिए हमें भूनना है बस 2-3 मिनिट भूनने के बाद देखिए खजूर हमारा आच्छे से melt हो चुका है तो इसे भी एक प्लेट में निकाल लेंगे चलिए अब चलते हैं आगी की प्रोसेस की हो तो मैंने यहाँ पे एक mixer ग्रेंडल ले लिया है इसमें मैंने सारे ड्राइफरूट जो हमें पीसने है वो डाल दिये है थोड़ा थोड़ा डाल के हम इसे दरदरा पीस लेंगे इसे हम ज़्यादा नहीं पीसना सिर्फ दरदरा ही पीसना है तो यहाँ पे ड्राइफरूट को दरदरा पीस लिया अगर कुछ मोटा मोटा रह गया तो इसको आप दो से तिन टुकड़े करके छोटा टुकड़े में काट सकते अधर्वाइस यह क्रंचीनेस लगेगा अगर बड़ा बड़ा इसमें टुकड़े रही के तो यह बहुत ही अच्छा लगेगा टेस्ट में अब इसमें मगज और सुका टुप्रा जो हमने पिसा नहीं है वो भी डाल देंगे अब सारी चीज़ को हम इसमें मिला लेना है इसके बाद अब इसमें डाल देंगे हम खजूर जो भून के हमने रखा हुआ था तो बस अब हम सारी चीजों को mix करेंगे अच्छे से अच्छे से हम सभी चीजों को मिला लेना है पहले आराम आराम से अच्छे से हम इसे मिला लेंगे तो देखी यहाँ पर अच्छे से सारे dry fruit कजूर वगेरा सब अच्छे से mix हो चुका है तो बस अब हम इसके बनाएंगे लड्डू थोड़ा थोड़ा पोशन पार्ट लेंगे हम और इसके बनाएंगे लड्डू दिखिए दिखने में जितना बढ़िया है सेहत के लिए उतना ही बढ़िया होता है और ये अकसर सर्दियों में खाये जाने वाले लड़ू है ये सर्दी, सर्दत, कमर्दत, जोडो का दर्द, सभी में ये सेहत मन्द है लड़ू तो बस इसी तरह से हम इसके सारे लड़ू बना लेंगे अगर ये इसकी वजन में बात करूँ तो ये डेट से दो किलो के ये लड़ू बने है तो देखिए अच्छे से ये लड़ू बनाएंगे हम इसके सारे लड़ू हम इसे ही बना लेंगे तो ड्राइफूट के लड़ू रेड़ी हो चुके है तो आज की मेरी रेसिपिया को कैसी लगी comment box में ज़रू बताएगा और आज की रेसिपि ज़रू ट्राइ कीजेगा तो चलिए आज के अगर मेरे रेसिपी, winter special recipe, healthy recipe अपो अच्छी लगी है तो like, share, comment and subscribe ज़रू कीजेगा तो जल्दी से मिलते हैं new recipe के साथ तब तके लिए बावाई everyone